नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस लेक्चर में एक इंटरेस्टिंग स्कीम के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। भारत सरकार प्लान कर रही है कि आवारा पशु, स्पेशली कुत्ता और बिल्ली जो गलियों में आपको घूमते फिरते दिख जाते हैं, इस प्रकार से बैठे हुए दिख जाते हैं, तो उनको Conserve करके उनकी ब्रीड्स को सुधार कर इन्हें एक्सपोर्ट करने का प्लान सरकार के द्वारा बनाया जा रहा है। इस स्कीम को इंप्लीमेंट कौन करने जा रहा है? पशुपालन विभाग, department of animal husbandry and dairying. पशुपालन विभाग किस मंत्रालय के अधीन आता है ये याद रखना, क्योंकि इस प्रकार की स्कीम्स की मिनिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है। डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछ लेते हैं कि कौन से मंत्रालय की ये स्कीम है। तो ये स्कीम है ministry of fisheries, animal husbandry और डेयरिंग के अधीन। और इसके अंदर दो डिपार्टमेंट हैं इस मंत्रालय में, एक होता है डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज और दूसरा है डिपार्टमेंट ऑफ animal husbandry और डेयरिंग। तो ये फैक्ट भी याद रखना कि ये वाला विभाग इस स्कीम को लेकर आ रहा है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है अभी आपको आने वाले कुछ मिनट में पता चल जाएगा। इस मंत्रालय के मंत्री कौन है? गिरिराज सिंह। और ये मंत्रालय स्कीम इसलिए बना रहा है ताकि जो आवारा पशु हैं, खास करके जो आवारा कुत्ते और बिल्लियां हैं, उनकी नस्लों को Conserve किया जा सके, उनकी नस्ल को थोड़ा सा ब्रीडिंग करवाकर और थोड़ा बेहतर तरीके से मार्केट करके उसको एक्सपोर्ट किया जा सके। तो आज जैसे भारत के लोग दूसरे देशों की ब्रीड को इंपोर्ट करते हैं, जैसे अब हम लैब्राडोर कुत्ता रखना पसंद करते हैं अपने घरों में। लैब्राडोर क्या है? वो लैब्राडोर नाम की एक जगह है नॉर्थ अमेरिका में, वहां का ओरिजिनल कुत्ता है उसको, लेकिन अब भारत में लोग रखना पसंद करते हैं। जर्मन शेफर्ड क्या है भाई? जर्मनी का कुत्ता है। वैसे ही हो सकता है कि आने वाले 20-30 सालों में भारत की नस्लों के कुत्ते यूरोपियन घरों में नजर आए। तो ये सरकार की स्कीम का लक्ष्य है। इसके बारे में प्रधानमंत्री मोदी जी ने मन की बात में भी कहा था अगस्त 2020 में, और उन्होंने कुछ स्पेसिफिक ब्रीड्स के नाम भी लिए थे। I think Mudhol hound का उन्होंने नाम लिया था उस समय, तो मुधोल हाउंड काफी चर्चा में आ गया था। लेकिन इस प्रकार की स्कीम बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसको भी समझो। तो भारत में पशु जनगणना होती है, लाइव स्टॉक सेंसस होता है हर 5 साल में। 2012 में हुआ था, 17 में होना था, लेकिन ड्यू टू सम रीजंस वो डिले होकर 2019 में आया था। तो 19th live stock census जो 2012 में हुआ था उसकी बहुत डिटेल्ड रिपोर्ट जो है वो आप देख सकते हैं। इसमें यह बताया गया था कि भारत में डोमेस्टिक dogs, यानी कि जो घरों के अंदर पाले जाते हैं, उन कुत्तों की संख्या थी 11.67 मिलियन, यानी ये हो गया लगभग 1 करोड़ 10 लाख के आसपास। और जो stray dogs हैं, यानी कि आवारा कुत्ते हैं, उनकी संख्या देखो ज्यादा है, 1 करोड़ 70 लाख के आसपास है, 17 मिलियन प्लस। तो stray dogs ज्यादा हैं, डोमेस्टिक dogs कम है। इसका मतलब कि लोगों को कुत्ते तो पालने हैं, लेकिन ये वाले जो भारत की देसी नस्ल के कुत्ते हैं इसको लोग इतना पालना पसंद नहीं करते हैं। अब इसके अंदर वैसे सारी पेडिग्रीज और सारे ब्रीड्स शामिल हैं, ठीक है, तो अलग अलग ब्रीड का डेटा सरकार इकट्ठा नहीं करती है। एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि ये वाला जो नंबर है ना, ये हो सकता है ज़्यादा भी हो, क्योंकि stray dogs की एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि ये एक जगह नहीं टिकते हैं, ये एक से दूसरे एरिया में भी घूमते फिरते मिल जाएंगे, तो इसीलिए थोड़ा सा ये नंबर ज़्यादा भी हो सकता है। इस भारतीय स्ट्रीट डॉग की जो वैरायटी है उसका ऑफिशियल नाम होता है इंडियन पराया डॉग।
अब पराया शब्द का मतलब क्या होता है, इसका बहुत ही एक रेसिस्ट मीनिंग है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, है ना। ये भारतीय भाषा से ही लिया गया है, जो पराया शब्द होता है ना, अपना पराया, वहीं से ये लिया गया है और इंग्लिश में इसको यूज कर लिया। लेकिन अब क्या होता है कि पराया एक कास्ट ग्रुप भी है, लेकिन इसका इंग्लिश में मीनिंग ये हो गया कि वो समूह या वो व्यक्ति जिसको दूसरे दूर रखना चाहते हैं, that person और that group is called a pariah. तो ये इसका नाम ही यही है बेचारे इस कुत्ते का कि इसको कोई रखना नहीं चाहता, इसीलिए ये पराया डॉग है। ऑलराइट, लेकिन आपको जानकारी काफ़ी हैरानी होगी कि ये वाली जो स्ट्रीट डॉग की वैरायटी होती है, इसको आसानी से आप ट्रेन कर सकते हैं। ये बहुत ही इंटेलिजेंट होती है और सोशल और अलर्ट है, क्योंकि ये इतना लोगों के बीच में घुले मिले होते हैं तो ये काफ़ी सोशल होते हैं और they are very alert. ये तो खैर आपको भी पता होगा, गली में कोई घुस भी आता है तो रात को कुत्ते भौंकना शुरू कर देते हैं, तो देसी चौकीदार हैं हमारे। एनीवेज, अब मोदी जी ने अपनी मन की बात में क्या कहा था कि अब अगर कभी आपको अडॉप्ट करना ही है, कोई कुत्ता अपने घर पे रखना ही है, तो फिर आप इंडियन ब्रीड्स को रखिए। भारत इसमें भी आत्मनिर्भर बने, ऐसा नहीं है ना कि केवल इंडस्ट्री में हम आत्मनिर्भर बनेंगे, कुत्ते पालने में भी आत्मनिर्भर बनना चाहिए। किसी भी एरिया को हमें पीछे नहीं छोड़ना है। और इसी बात से इंस्पायर होकर मंत्रालय ने एक नई स्कीम बनाने की घोषणा कर दी। अब इन पशुओं के लिए एक नई पॉलिसी बनाने के पीछे कारण यह भी है कि जो एग्जिस्टिंग रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जो एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क्स हैं, उनमें इनके लिए कोई स्थान नहीं है। वैसे technically animal welfare board of India यानी कि पशु कल्याण बोर्ड, इसकी जिम्मेदारी है कि कुत्ते और बिल्ली से संबंधित जो भी इश्यूज हैं उनको वो हैंडल करे। लेकिन एनिमल वेलफेयर बोर्ड है वो मोस्टली क्रुएल्टी से डील करता है। तो जैसे अगर आप कभी देखोगे इंटरनेट पे कई वीडियोस आते हैं इस प्रकार के जहां लोग कुत्ते बिल्लियों को टॉर्चर कर रहे हैं, तो ऐसे इंसिडेंट्स में एनिमल वेलफेयर बोर्ड कार्रवाई करता है। लेकिन देसी ब्रीड्स को डेवलप करना, एक लार्जर पॉलिसी बनाना, ये इसका काम नहीं है। इनका focus mainly against animal cruelty ही रहता है। वाइल्ड dogs और कैट्स जो जंगलों में रहते हैं, जंगली पशु, जंगली कुत्ते बिल्ली, इनको संभालने का काम आता है पर्यावरण मंत्रालय के अधीन। तो ठीक है, जो जंगल में जंगली बिल्लियां हैं, जंगली कुत्ते हैं, वो तो हैंडल हो गए, लेकिन अब डोमेस्टिक dogs का क्या, स्ट्रीट dogs का क्या? कई म्यूनिसिपैलिटीज इनको रेगुलेट करते हैं, अपनी अपनी पॉलिसीज बनाते हैं। कई शहरों में इस प्रकार के नियम है कि अगर आप घर पे कुत्ता रख रहे हैं पालतू तो आपको उसे रजिस्टर कराना होगा, लेकिन ये केवल बड़े शहरों में है, ज्यादातर शहरों में भारत में इस प्रकार के कोई नियम नहीं है। हाँ, म्यूनिसिपैलिटी वाले stray dogs को पकड़ पकड़ के स्टेरलाइज जरूर करते रहते हैं, साल में एक आध बार इस प्रकार के कैंपेन चला लेते हैं, लेकिन इनका कोई लॉन्ग टर्म प्लान या विजन नहीं है कि आवारा कुत्तों की समस्या से निपटने के लिए क्या किया जाए या फिर इसको कैसे बेहतर बना के आपदा में अवसर ढूंढा जाए। तो अब फाइनली आपदा में अवसर ढूंढा जा रहा है और मंत्रालय कौन सा, पशुपालन विभाग का जो मंत्रालय है, ministry of animal husbandry, dairying और फिशरीज, इसने ये तय किया है कि अब इसके लिए हम एक कानून बना देते हैं। तो इस प्रस्ताव के तहत क्या करना होगा, क्या पॉलिसी रहेगी? सबसे पहला आइडेंटिफाई किया जाए कौन कौन सी ब्रीड्स हैं, कहां पर कितनी इनकी संख्या है, क्या इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, डिटेल्ड सर्वे हो और उसके बाद प्लान बनाया जाए कि किस प्रकार से इनको कंजर्व करेंगे। तो कंजर्व करने के लिए कुछ स्पेसिफिक ब्रीड्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें ट्रेन किया जा सकता है, यानी कुछ नस्ल के कुत्तों को, बिल्लियों को ट्रेन किया जाएगा, उनकी ब्रीडिंग करवाई जाएगी, उनकी नस्लों को और सुधारा जाएगा, जिससे कि एक तो इन्हें भविष्य में एक्सपोर्ट किया जा सके, थोड़ा मार्केट किया जा सके कि लोग इन्हें घर में अडॉप्ट करने के लिए मतलब उतावले रहें, 20-25 हज़ार रुपए इनके पप्स के लिए भी लोग देने को तैयार हो जाएं, इतनी इनकी डिमांड आ जाए।
और एक और बड़ा लक्ष्य ये है कि पॉपुलेशन मैनेजमेंट। तो आवारा कुत्तों की संख्या तो एक बहुत बड़ा चैलेंज है कई म्युनिसिपैलिटीज के सामने, अर्बन बॉडीज के सामने, तो ये पॉपुलेशन मैनेजमेंट भी इसका फोकस रहेगा इस पॉलिसी का। तो पॉपुलेशन मैनेजमेंट के लिए क्या करा जाएगा? रिप्रोडक्टिव कंट्रोल, तो वो तो आपको पता ही है कैसे होता है, कैस्ट्रेट कर देते हैं dogs को मोस्टली। लेकिन एक और चीज़ ये है कि भारत में एक समस्या आती है कि कई डॉग ओनर्स घर में कुत्ता ले तो आते हैं लेकिन उनसे पाला नहीं जाता है, और अगर वो बीमार हो गया या उसे कुछ और दिक्कत आ गई तो उसे वो गलियों में छोड़ देते हैं। तो ये मेंटालिटी चेंज करनी होगी, प्रमोट रिस्पॉन्सिबल डॉग ओनरशिप। तो अगर आप किसी कुत्ते को लेकर आए हैं, घर में रख रहे हैं, तो उसको ओन कीजिए। ओन करने का मतलब ये है कि उसके सुख दुख हर एक चीज़ में साथी बनी है, केवल उससे खेलने के लिए आप उसको लेकर नहीं आए। अगर वो बीमार है तो भी उसकी केयर कीजिए, उसको गली में मत छोड़िए। तो ये रिस्पॉन्सिबल डॉग ओनरशिप होना बहुत जरूरी है। इस पॉलिसी का अगला फोकस होगा कि डॉग बाइट्स की संख्या को कम करें। 2018 में 55 लाख से भी ज्यादा डॉग बाइट के केसेस आए थे भारत में। फिर ICAR जैसी संस्थाओं को या वेटनरी यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस को कहा जाएगा कि आप डॉग ब्रीड्स को थोड़ा और बेहतर बनाएं और उनका कुछ इस्तेमाल देखिए, जैसे कि एंटी नारकोटिक्स या फिर बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड्स में हमेशा कुत्तों की आवश्यकता रहती है, तो वहां पर अभी कुछ स्पेसिफिक ब्रीड्स ही इस्तेमाल में ली जाती है क्योंकि उनको ट्रेन किया जाता है उस प्रकार से, कई जनरेशन उनकी ट्रेन करी जाती है। तो इस प्रकार का कोई यूज इनके लिए भी ढूंढा जा सकता है। अब ये प्रपोजल इतना लेटेस्ट नहीं है, सितंबर में ये प्रपोजल मंत्रालय के द्वारा बनाकर भेजा गया था कैबिनेट सेक्रेटरीट को, लेकिन इन्होंने ये जनवरी में फिर से रिटर्न कर दिया, कहा कि आप दूसरे मंत्रालयों से भी बातचीत करो, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है और एनिमल वेलफेयर बोर्ड, इन सबसे बातचीत करके फिर उसके बाद प्रपोजल को तैयार कीजिए। और अभी क्या है कि इसमें होम मिनिस्ट्री का भी ओके नहीं आया है। होम मिनिस्ट्री और environment forest and climate change ministry, इन दोनों के साथ अब कंसल्टेशन होगा और उसके बाद फाइनल प्रपोजल बन के कैबिनेट सेक्रेटरीट के पास जाएगा। लेकिन इस साल के अंदर अंदर ये स्कीम आने वाली तो डेफिनेटली है, तो अब न्यूज में है तो हमारे लिए वो कुछ पॉइंट्स जैसे कि मैंने आपको बताया एनिमल सर्वे से संबंधित, वो सब याद रखने जरूरी है। एक दो और बातें हैं। 2017 में यूनाइटेड नेशंस ने अनाउंस किया था global initiative to end deaths from dog transmitted rabies by 2030। तो रेबीज को 2030 तक खत्म करना है, भारत भी इस गोल का हिस्सा है, तो भारत को भी इस प्रकार की स्कीम्स बनाने की जरूरत है। और भारत एक और ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है जिसका नाम है world organisation for animal health, OIE। ठीक है, ये फ्रेंच नाम है इसका, इसीलिए वो ई आ रहा है, इंग्लिश में ई कहीं नहीं आएगा, ई स्टैंड्स फॉर एपिजूटिक। जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, एपिडेमिक होती है ना, इंसानों के अंदर बीमारी फैलती है, वैसे ही जानवरों में फैलती है, उसको कहते हैं एपिजूटिक। तो वो एपिजूटिक बीमारी रोकने के लिए ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था 1920 या 30 के आसपास, बहुत पुराना ऑर्गेनाइजेशन है। तो it is not part of UN, ये बात याद रखना। OIE जो है ये यूएन का हिस्सा नहीं है, लेकिन 182 देश इसके मेंबर्स हैं, 182 कंट्रीज are its members. तो भारत भी इसका हिस्सा है। और इन ऑर्गेनाइजेशंस का भी कहना है कि डॉग मीडिएटेड रेबीज को रोकने के लिए कुछ प्लान और स्कीम होने चाहिए। तो रेबीज केवल कुत्तों के काटने से नहीं फैलता, और भी कई जानवर होते हैं, लेकिन कुत्ते के काटने के कारण सबसे ज्यादा केसेस आते हैं भारत में, क्योंकि हमारे यहाँ डॉग बाइट्स जो हैं मैंने आपको बताया 55 लाख से भी ज्यादा रजिस्टर हुए थे 2018 में।
और ये डेटा किसका है? इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वेलेंस प्रोग्राम, जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का एक प्रोग्राम है, उसके अधीन। तो भारत का भी लक्ष्य है कि 2030 तक रेबीज को खत्म करना है और डॉग बाइट के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और ना केवल डॉग बाइट के केसेस बल्कि कुछ अलग प्रकार की न्यूसेंस भी बढ़ रही है। आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। 2 या 3 साल पहले जोधपुर सिटी की ये लोकल न्यूज़ थी कि कुत्ते, आवारा कुत्ते हिरणों को मारने लग गए थे। मतलब पता नहीं जोधपुर शहर में क्या है, जो आता है हिरण मारना चाहता है, क्योंकि वो गर्मी के महीने में भूखे प्यासे होते हैं कुत्ते, तो उन्होंने हिरणों को शिकार बनाना शुरू कर दिया। वैसे नॉर्मली भी बना लेते हैं कई बार, लेकिन अब ये सिटी के आउटस्कर्ट्स पे होने लग गया था। ऐसा नहीं कि सिटी के बीच में हिरण घूम रहे थे, this was in the region outskirts और थोड़ा बहुत जो मतलब शहर के आसपास का इलाका होता है, तो वहां पर इस प्रकार के बहुत केसेस देखे गए। ये भी एक प्रकार का न्यूसेंस ही है। अब एक ऐसी स्पीशीज जिसको कंजर्व करने की सरकार कोशिश कर रही है, समाज कोशिश कर रहा है, उसको आवारा कुत्ते खत्म कर रहे हैं। तो इस प्रपोजल, इस स्कीम के बारे में तो हमने जान लिया। जब ये स्कीम पूरी लॉन्च हो जाएगी तो इसकी डिटेल और हम जान लेंगे, लेकिन अभी क्या प्रीलिम्स आ रहा है और अगर कुछ न्यूज़ में है तो थोड़ा रेबीज से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन के नाम वगैरह हैं वो सब याद रख लीजिएगा। और दिल्ली में भी एक और ऐसी स्कीम आ रही थी कुछ समय पहले, फरवरी में इसके बारे में चर्चा थी कि दिल्ली में जितने भी कैटल हैं उनके अंदर, उन गायों में एक माइक्रोचिप लगाई जाएगी ताकि उनको कोई आवारा ना छोड़ दे। तो इस प्रकार की कई एनिमल वेलफेयर स्कीम सरकारें निकाल रही हैं। तो इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। और अगर आप मुझे Unacademy पर फॉलो करना चाहते हैं, मेरे स्पेशल क्लास या प्लस कोर्सेज के अपडेट चाहते हैं, तो mahipal sir मेरा हैंडल है Unacademy प्लेटफॉर्म पर, और अन्य सभी प्लेटफॉर्म्स पर महिपाल राठौड़ नाम के हैंडल पर मैं अवेलेबल हूँ। इस लेक्चर का PDF आपको मिल जाएगा pathfinder_UPSC channel पर। इस वक्त UPSC का एक मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर ऑनगोइंग है। अगर आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेते हैं एक साल के लिए तो आपको इस वक्त 4 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। सो अगर आप अप्रैल 2021 में ये सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं एक साल का या 2 साल का, तो आपको जुलाई 2022 या जुलाई 2023 तक के लिए इसकी वैलिडिटी एक्सटेंड हो जाएगी। और अगर प्रीलिम्स की डेट आगे जाती है, मान लो अगस्त या सितंबर में प्रीलिम्स होता है, तो तब तक के लिए आपका कोर्स वैलिड रहेगा, सब्सक्रिप्शन वैलिड रहेगा। आप रिवीजन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से अंजाम दे सकते हैं। Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के best educators daily live classes लेते हैं। यहाँ पर दो प्रकार की सब्सक्रिप्शन हैं, प्लस और आइकॉनिक। प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, आइकॉनिक में आपको क्लासेस प्लस एक मेंटोर भी मिलेगा, और ये मेंटोर आपको डे टू डे गाइड करेंगे, GS mains answer writing की प्रैक्टिस करवाएंगे। और याद रखिए ये सभी कोर्सेज पर आपको 10% फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप mahipal कोड को यूज करते हैं। So do not pay this price. आपको ये वाली प्राइस एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको पड़ेगा 44,000 रुपीज में, और ये तभी होगा जब आप कोड यूज करते हैं mahipal. और इसमें आपको ऑलमोस्ट 1.5 साल की वैलिडिटी इस वक्त मिल रही है, तो now is a good time if you want to avail this subscription. और अगर आप ऑप्शनल की भी तैयारी करना चाहते हैं तो ऑप्शनल प्लस जीएस का जो कंबाइंड कोर्स है वो आपके काफ़ी मतलब सेविंग्स हो जाएगी, उसको लेंगे। और यहाँ पर नो कॉस्ट EMI options भी अवेलेबल हैं, याद रखिए सभी कोर्सेज पर, तो आप EMI options का भी फायदा ले सकते हैं। और अगेन 10% डिस्काउंट होगा, तो ये प्राइसेस आपको नहीं पे करनी है। SSC, bank, railway, state PCS सभी कैटेगरीज के एग्जाम्स के लिए Unacademy पर कोर्सेज उपलब्ध हैं।
And these are the prices for 1 year subscription जो आपको नहीं देनी है, आपको पे करनी है ये वाली prices if you use the test series. Daily 12:30 बजे लाइव हो जाती है। सेक्शनल टेस्ट होता है इसके अंदर जीएस का, तो जीएस के स्टैटिक सिलेबस को आप अपना टेस्ट कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं। फ्री इनिशिएटिव है, use the code Mahipal to unlock this test series. Top 10 rankers के लिए अच्छे प्राइजेस हैं, लेकिन ये प्राइसेस थोड़े से अभी शुरुआती दौर में छोटे प्राइजेस हैं। बड़ा प्राइस जीतना चाहते हो तो अनअकैडमी कॉम्बैट में हिस्सा लो। रविवार को 11 बजे कॉम्बैट होता है और यहाँ पर स्कॉलरशिप पूल 4 करोड़ रुपए का है। अगर आप टॉप 500 में रैंक लेकर आते हैं तो आपको कुछ ना कुछ स्कॉलरशिप डेफिनेटली मिलेगी और जो टॉप रैंकर्स हैं उनको तो फुल स्कॉलरशिप्स मिलेगी। तो 11 बजे ये टेस्ट होता है, हिंदी में भी होता है, तो इसको अनलॉक करने के लिए mahipal कोड यूज कर लेना। फ्री इनिशिएटिव है, कोई पैसा नहीं है इसमें एंटर होने का। तो कॉम्बैट में हिस्सा लीजिए, अपनी तैयारी का स्तर जांचिए और अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन भी आप पा सकते हैं। Thank you very much, have a great day and subscribe to Pathfinder.